nagpur जेल में व्याप्त धांधलियां थमने का नाम नहीं ले रही है। सोमवार को जेल में बंद ताजबाद के अपराधी आबू खान पर कुख्यात भूरू द्वारा हमला किए जाने का पता चला है। जेल प्रशासन जहां बात करने से बच रहा है, वहीं पुलिस अधिकृत जानकारी होने से इनकार कर रही है।
आबू करीब चार महीने से जेल में बंद है। आबू उसके भाई और साथियों के खिलाफ मकोका के तहत कार्रवाई की गई। हालांकि इस कार्रवाई को लेकर तरह तरह की चर्चा की जा रही है, जिससे ताजाबाद परिसर का माहौल भी गरमाया हुआ है। सूत्रों के अनुसार सोमवार की शाम आबू ने वसंतराव झोपड़पट्टी के कुख्यात शेख अकरम उर्फ भूरू को लेकर आपत्तिजनक बातें बोली। इससे भूरू तिलमिला गया। उसने आबू पर हमला कर दिया। इसमें आबू के चेहरे पर चोट आ गई। बताया जा रहा है कि आबू और भूरू को अंडा सेल में रखा गया है। अंडा सेल के ही अन्य अपराधियों द्वारा आबू का कृत्य बताए जाने पर भूरू आग बबूला हुआ था। अंडा सेल में ही वारदात होना बेहद गंभीर है। पहले ही क्राइम ब्रांच अपराधी सूरज कावले को गांजा और मोबाइल की बैटरी ले जाते हुए पकड़े जाने के प्रकरण की जांच कर रही है। इस प्रकरण में गिरफ्तार पुलिस कर्मी सचिन नितवने सहित आठ आरोपी सोमवार को पुलिस हिरासत खत्म होने पर जेल भेजे गए हैं। सचिन नितवने के भाई निलंबित पीएसआई प्रदीप नितवने की बुधवार को जेल से गिरफ्तारी होने की उम्मीद है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.